नवश्कार स्वागत आपका क्रिकट के इसरी में मैं हूँ आपके साथ प्रवीन याद हो मौडरन डे क्रिकट में अगर भारत के बेस्ट बल्ले बाजों की बात की जाये तो उसमें सबसे उपर रोही शर्मा और विराट कोली का नाम आएगा इन दोनों खिलाडियों ने क्रिकट के तीनों फॉर्मेट टेस्ट वंडे और टी ट्वेंटी क्रिकट में अपना बड़ा नाम बनाया है जब ये दोनों दिगज खिलाडी मैदान पर खेलने उतरते हैं तो सामने वाली टीम बस यही दुआ करती है कि जल्द से जल्द इनका विकेड मिल जाए लेकिन किसका विकेड मिलना सबसे ज़्यादा जरूरी है ये भी तो जानना है हमें तो इसका जवाब वेस्ट इंडीज के स्टार और राउंडर काईल मायर्स ने दिया है मायर्स ने बताया कि रोहित और विराट में कौन ज़्यादा बहतर है तो आईए जानते हैं मायर्स ने क्या कहा जैसा कि आप सबको पता है भारती टीम इस समय वेस्ट इंडीज टूर पर है जहां उसने टेस्ट और वंडे सिरीज जीत ली है और अब हारतिक पांडे की कप्तानी में T20 सिरीज खेल रही है जिसके पहले मुकाबले में भारती टीम को चार रन से हार का साबना करना पड़ा था इसी दोरान वेस्ट इंडीज के ओल्ड राउंडर काईल मायर्स से एक इंटरव्यू में पूछा गया कि रोईच शर्मा और विराट कोली में किसका विकेट ज्यादा कीमती है मायर्स ने बिना टाइम लिये इस सवाल का जवाब देते वे कहा विराट कोली का विकेट मायर्स ने अपने जवाब में कहा मुझे लगता है कि कोई भी गेंदबाज चाहेगा कोली को आउट करना वो तीनो फॉर्मेट में सबसे बहतरिन बल्लेबाज है यहाँ अगर देखा जाए दोनो बल्लेबाजों के रिकॉर्ड को तो विराट कोली के तीनो फॉर्मेट में रोहित से बहतर रिकॉर्ड है यह आप सब भी को पता है लेकिन रोहित शर्मा को भी कम नहीं आग सकते हैं क्योंकि हिट मैं जब अपने रंग में होते हैं तो सामने वाली टीम के गिंदबाजों के पसीने छूटने लगते हैं भारत के लिए दोनों ही खिलाडियों ने पिछले कई सालों से बहतरीन परदशन किया है और आने वाले समय में भी अपने बल्ले से भारती टीम को जीत दिलाने के लिए कोशिश करते रहेंगे हाला कि इस समय ये दोनों खिलाडी टी टुएंडी सिरीज का हिस्सा नहीं है और वन डे सिरीज में दोनों ने युवा खिलाडियों को मौका देने के लिए खुद को बाहर बैठाया था जबकि टेस्सीरीज में दोनों के बल्लेशे सतक भी देखने को मिला था और भारती क्रिकेट फैंस यही चाहेंगे कि आने वाले समय में भी ये दोनों खिलाडी टीम के लिए अच्छा करते रहें और एशिया कप के साथ साथ वर्ल्ड कप की ट्रॉफी भी भारत को जिताए फैलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही क्रिकेट से जुड़ियों और व्याची खबरों के लिए देखते रहें क्रिकेट के स्री धन्यवाद